पाकिस्तान जिंदाबाद।
पाकिस्तान जिंदाबाद।
अब बोलो, हिंदुस्तान मुर्दाबाद।
अशरफ अली, अशरफ अली, अशरफ अली। ये सियासी खेल क्यों खेल रहे हैं आप? आपका पाकिस्तान जिंदाबाद है, इसे हमें कोई इतराज नहीं, लेकिन हमारा हिंदुस्तान जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा। हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद।
दोस्तों सुपरस्टार sunny deol और अमीषा पटेल की much awaited action thriller film Gadar 2 की रिलीज को अब सिर्फ 20 ही दिन बचे हैं। जी हां, आज से ठीक 20 दिन बाद sunny deol अपने तारा सिंह के अवतार में गदर मचाने वाले हैं। वहीं लोगों के बीच में gadar 2 को लेकर काफी ज्यादा हाइप बनी हुई है, क्योंकि इस बार फिल्म की स्टोरी पहले पार्ट से भी ज्यादा जबरदस्त होने वाली है। वहीं फिल्म की तरफ से हमें अब तक 2 सॉन्ग्स भी देखने को मिल चुके हैं, जो कि लोगों को खूब पसंद आ रहे हैं। वहीं अब फैंस बड़ी बेसब्री से फिल्म के trailer का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अभी तक मेकर्स की तरफ से फिल्म के trailer को लेकर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं की गई है। वहीं अभी कुछ दिन पहले जब फिल्म का टीजर रिलीज हुआ था, उससे ये तो कंफर्म हो गया था कि gadar 2 movie खतरनाक एक्शन के साथ इमोशन से भरपूर होने वाली है। इसी के साथ बात करें फिल्म के डायरेक्शन की, तो फिल्म को बॉलीवुड के बेहतरीन डायरेक्टर्स में से एक अनिल शर्मा जी की डायरेक्शन में बनाया जा रहा है और इन्होंने ही 22 साल पहले गदर एक प्रेम कथा बनाई थी और अब एक बार फिर से अनिल शर्मा उसी स्टार कास्ट और जबरदस्त कहानी के साथ फिल्म का सीक्वल लेकर आ रहे हैं। और अब बात करें फिल्म की कास्टिंग की, तो फिल्म में हमें sunny deol के साथ अमीषा पटेल लीड रोल में नजर आने वाली है। साथ ही फिल्म में अनिल शर्मा के बेटे उत्कर्ष शर्मा भी देखने को मिलेंगे, जो कि फिल्म में चरणजीत यानी तारा सिंह के बेटे का रोल निभाते हुए नजर आएंगे। और इसी के साथ फिल्म में सिमरत कौर, मनीष वाधवा, रोहित चौधरी, मीर सारवर और अनिल जॉर्ज जैसे कई बेहतरीन कलाकार नजर आने वाले हैं। वही बात करें फिल्म की स्टोरी की, तो इस बार फिल्म की कहानी काफी ज्यादा खतरनाक होने वाली है, क्योंकि इस बार तारा सिंह पाकिस्तान जाकर गदर मचाने वाले हैं, जो कि अपने बेटे जीते को पाकिस्तान से वापस लेकर आएंगे। और इस बार फिल्म की कहानी का प्लॉट 1971 में हुए भारत पाकिस्तान वॉर के बीच रखा गया है। इसी के साथ बात करें फिल्म की रिलीज की, तो दोस्तों gadar 2 movie अगले महीने यानी आज से ठीक 20 दिन बाद 11 अगस्त को सिनेमाघरों में देखने को मिलने वाली है। और इसी दिन अक्षय कुमार की much awaited film oh my God 2 भी रिलीज हो रही है। ऐसे में 11 अगस्त को इन दोनों फिल्मों के बीच एक बड़ा क्लैश होने वाला है। दोस्तों आप सभी gadar 2 और ओ my God में से कौन सी फिल्म को देखने जाने वाले हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को एक लाइक करें, शेयर करें और फिल्मों से जुड़े ऐसे लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।